सो हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के अपने इस वीडियो में हम जो हमारा जो सीरीज़ चल रहा है कंप्यूटर से रिलेटेड तो इसमें जो हमारा पार्ट वन यानी कि पार्ट जो हमारा इससे पहले प्रीवियस हमने वीडियो अपलोड कर दिया है, उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट सेकेंड वीडियो यहाँ पर है वो नंबर सिस्टम के ऊपर है, यानी कि नंबर सिस्टम जो कंप्यूटर सिस्टम के लिए बेसिकली होते हैं, कंप्यूटर के लिए जो नंबर सिस्टम यहाँ पर है उनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। बात करने वाले हैं हम यहाँ पर नंबर सिस्टम की, ठीक है। नंबर सिस्टम यहाँ पर ये मैथमेटिक्स का नहीं है, ये यहाँ पर कंप्यूटर के नंबर सिस्टम की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो इसमें होता है नॉन पोजिशनल नंबर सिस्टम यहाँ पर होता है, सेकंड हमारे पास पोजिशनल नंबर सिस्टम होता है। इंपॉर्टेंट हमारे लिए पोजिशनल नंबर सिस्टम है, काफ़ी सारे एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, आपको मतलब क्वेश्चन आपको दिए जा सकते हैं और उसको आपको जो है कन्वर्ट करना होता है डेसिमल फॉर्मेट में। तो यहाँ पे जो नॉन पोजिशनल नंबर सिस्टम है उसमें बेसिकली क्या होता है कि ये प्रीवियस टाइम पे यूज़ किया जाता था, जिस समय पे जो इंसान है उन्हें काउंटिंग नहीं आती थी ना, उस समय पे वो यूज़ करते थे। कई बार जैसे आपने देखा होगा स्टिक का उपयोग करते थे या फिर वो लाइंस वगैरह प्रयोग करते थे, लाइंस लिख देते थे, ठीक है, उतनी लाइंस वो बना देते थे। तो ये काफ़ी जो है हार्ड बोल सकते हैं आप इसे, या फिर टफ रहता था किसी भी कैलकुलेशन के लिए। तो ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं माना जाता क्योंकि प्रीवियस टाइम पे यूज़ हुआ करता था, आज के टाइम पे इसका कोई इस्तेमाल नहीं है, ठीक है। आज के टाइम पे हम काउंटिंग करते हैं, उसे जो है उसी का हम ज़्यादातर प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे सेकंड जो हमारे पास है वो है पोजिशनल नंबर सिस्टम, ठीक है। यानी कि पोजिशनल नंबर सिस्टम भी आपके तीन टाइप्स के होते हैं। पोजिशनल नंबर सिस्टम हमारे तीन टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है इसमें बाइनरी नंबर सिस्टम, सेकंड आता है ऑक्टल नंबर सिस्टम, थर्ड आता है इसमें हेक्सा डेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है। ये तीन ही आपके ज़्यादा यहाँ पर, ये तीन जो है आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें जो बाइनरी है ये ज़्यादातर पूछा जाता है और कई सारे एग्जाम में आपको हेक्साडेसिमल से भी जो क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बाइनरी जो नंबर सिस्टम है उसके ऊपर बात करें तो जैसे इसके नाम से ही पता चला है बाइनरी, ठीक है, मतलब we use the base two, ठीक है। यहाँ पर जो हम बेस का इस्तेमाल करते हैं वो कौन सा इस्तेमाल करते हैं, दो, ठीक है। मतलब जिस जो भी हमें नंबर गिवन होगा उसका हम बेस टू के हिसाब से उसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन आपको किस तरीके से मिल सकते हैं, यहाँ पे दो हमने क्वेश्चन देखे आपको यहाँ पे दिखाए हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको इस तरीके से दे सकता है, the decimal equivalent of the binary number dash is, मतलब आपको 10101 का आपको डेसिमल इक्विवेलेंट बताना है इस बाइनरी नंबर का, ये आपको बाइनरी नंबर वहां पर गिवन है, ठीक है। या फिर आपको इस तरीके से क्वेश्चन किया जा सकता है, convert one zero one zero one binary number to decimal, या फिर convert binary number one zero one zero one to decimal format, ठीक है।
इस तरीके से आपको क्वेश्चन यहाँ पर जो है गिवन हो सकते हैं। आंसर इसका आपको किस तरीके से यहाँ पे फाइंड आउट करना है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। आंसर हम किस तरीके से देखेंगे, देखिए आंसर आपको यहाँ पे लिखा है one zero one zero one, ठीक है। इसका आप ये बाइनरी नंबर आपको गिवन है, इसलिए इसके जो बेस है यहाँ पर वो हमने टू इस्तेमाल किया है, ठीक है। अब हम सबसे पहले इसका इकाई से स्टार्ट करेंगे, यानी कि इसका जो वन टेंस हंड्रेड इस तरीके से जो काउंटिंग चलती है, जो कि हम मैथ्स में भी पढ़ते रहते हैं। तो यहाँ पे जो इकाई का अंक यहाँ पर है वो वन है, ठीक है। दहाई का यहाँ पे टू ज़ीरो है, फिर यहाँ पे आपको दिख रहा है फिर वन है, फिर ज़ीरो है, फिर वन है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो इकाई का अंक वन है, यानी कि दो की पावर यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगी तो वन आएगा, ठीक है। टू थ्री फोर फाइव, मतलब जो ये वाला नंबर है यहाँ पे टू की पावर कितनी आ रही है, फोर आ रही है, ठीक है। यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ज़ीरो वन टू थ्री और फोर, टू की पावर फोर, ठीक है। तो हम इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे, ये वन जो आगे का स्टार्टिंग का वन है वो ये वाला वन है, वन मल्टीप्लाई टू की power four plus zero multiply two की power three plus one multiply two की power two plus zero multiply two की पावर वन, और जो लास्ट वाला हमारा वंस वाला नंबर है वो आ जाएगा यहाँ पे टू की पावर ज़ीरो के साथ, ठीक है। मैं एक बार इसे क्लियर कर देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। टू की पावर फोर मल्टीप्लाई वन करेंगे तो सिक्सटीन हमारे पास आएगा। अब आपको सिंपली जो है मैथमेटिक्स की तरह जिस तरह आप सॉल्व करते हो उस तरीके से आपको पावर्स को यहाँ पर सॉल्व करना है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा आंसर आएगा वो आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी वन। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं। So we can also write one zero one zero one जो बाइनरी नंबर हमें गिवन है उसको हम डेसिमल फॉर्मेट में इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट ऑक्टल नंबर सिस्टम को। नेक्स्ट जो हमारे पास है ऑक्टल नंबर सिस्टम, वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहा है। इसमें क्या है, बेस, ठीक है, ऑक्टल नाम से पता चल रहा है, जिसके आठ जो है आप बेस में रखोगे, आठ नंबर को, ठीक है, एट को आप बेस में रखोगे। अब एट अगर आपका बेस में स्टार्टिंग करेंगे जीरो से तो zero one two three four five six seven, ठीक है, मतलब लार्जेस्ट सिंगल डिजिट क्या हो जाएगी आपके पास, सेवन हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन अगर आपको यहाँ पर गिवन है ऑक्टल नंबर को आपको डेसिमल फॉर्मेट में चेंज करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टू जीरो फाइव सेवन की का जो बेस है वो हमें एट गिवन है, ठीक है। इसी तरीके से, उसी तरीके से, यानी कि जिस तरीके से हमने बाइनरी डिजिट को, बाइनरी नंबर सिस्टम को हमने सॉल्व किया था ना, बिल्कुल वही फॉर्मेट आपका रहेगा, सिर्फ आपको यहाँ पर बेस एट यूज़ करना है, ठीक है। तो टू की टू मल्टीप्लाई एट की पावर थ्री हो जाएगा, क्योंकि सेवन से जब मल्टीप्लाई करेंगे, स्टार्ट यहाँ से करेंगे तो यहाँ पे एट की पावर ज़ीरो हम लेंगे, फाइव पे आ जाएगा एट की पावर वन, ज़ीरो पे आ जाएगा एट की पावर टू और टू पे आ जाएगा एट की पावर थ्री। बस सिंपली आपको इसे सॉल्व करना है और इसके बाद आपका जो आंसर आएगा वन ज़ीरो सेवन वन, ठीक है, जिसे कि आप इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हो कि टू ज़ीरो फाइव सेवन का जो बेस एट है उसको किसके इक्वल हो जाएगा आपका वन ज़ीरो सेवन वन का बेस टेन, ठीक है। इसे आपने डेसिमल फॉर्मेट में चेंज करा। थर्ड है हमारे पास थर्ड है यहाँ पर हमारे पास, एक मिनट, थर्ड है हमारे पास हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है। हेक्साडेसिमल नंबर से अब ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है इन दोनों के हिसाब से, वैसे मतलब इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, इतना हार्ड नहीं है आपको लर्न करने के लिए, बट थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अब हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में आपको बेस क्या है, 16 आपको रखना पड़ता है बेस, ठीक है। In the number system the first 10 digits are, पहले के जो 10 डिजिट्स होंगे वो क्या होंगे, क्योंकि देखिए कंप्यूटर क्या है, 0 से 9 तक के ही डिजिट्स को वो लेगा यहाँ पर, ठीक है। तो 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तक के आपके 10 डिजिट्स हो गए। Remaining 6 digits are denoted by A B C D E F, ठीक है। जो अदर जो 6 डिजिट जो रह गए हैं हम-, हमारे बाकी, क्योंकि 10 तो ये हो गए, क्योंकि 10 तो ये हो गए हैं, ठीक है। इसके बाद जो 6 हैं वो क्या है, representing the decimal number A B C D E F. अब ये ई एफ वाले जो है इन्हीं के फॉर्मेट में आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिए जाते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्वेश्चन देख रहे हो वन ए एफ, ठीक है। तो ए एफ को आप किस तरीके से किसी भी फॉर्मेट में चेंज करेंगे, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए कि ए के जो वैल्यू होती है वो 10 होती है, बी की 11 होती है, सी की 12 होती है, डी की 13, ई की 14 और एफ की यहाँ पर 15 यहाँ पे वैल्यू होती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसकी पूरी वैल्यू होती है, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर आपको यहाँ पर पूछा जाए वन ए एफ जो आपका हेक्साडेसिमल नंबर है, इसको आपको बाइनरी, इसको आपको से, डेसिमल इक्विवेलेंट बनाना है, तो यहाँ पे एफ पे हो जाएगा 16 की पावर 0, ए पे हो जाएगा 16 की पावर 1 और यहाँ पे 1 पे हो जाएगा 16 की पावर 2। तो आपको इसी तरीके से जिस तरीके से आपने प्रीवियस यहाँ पे क्वेश्चंस को यहाँ पे सॉल्व किया, उसी तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना है। और उसके बाद यहाँ पे ए की वैल्यू आपको पुट कर देनी है, ठीक है। ए की वैल्यू जो हमें, हमने अभी बताया कि A B C D E F को किस डेसिमल वैल्यू से पुट करेंगे, और यहाँ पे एफ की वैल्यू हमने पुट कर दी। तो इस तरह से जो हमारे पास आंसर आया वो आया हमारा 431, ठीक है। तो आज के अपने इस वीडियो में हमने बाइनरी, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल को, अ, समझा, ठीक है। तो I hope guys आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.